हेलो प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे टारेक्ट रीट ओफ एड़ुकेशन की मैथेमेटिक्स की वोक्षीट, क्लास टू के बच्चों की है एक तारिक की 121 नंबर की, यहाँ अपना नाम, यहाँ अपने अध्यापक वाध्यापिका का नाम, चलो बाटे आधा आधा, शु यहाँ अपने इस सारे उपहारों को देखकर वे बहुत खुश हुए, ममी ने कहा कि इन उपहारों में मिली चीजों को आपस में आधा आधा बाट लो, तो उस दिन हमने उनके बद्दे सेलिबरेशन में देखा था कि एक प्लेट में जितना अवनी के लिए दिया था, उतन इन उपहारों को बाटने में अकाश और अवनी की मदद करें, तो इन उपहारों को बाटने में अकाश और अवनी की मदद करते हैं, उपहार में मिले बोतल, कितने मिले दो, तो दो में से एक हो गई अकाश की और एक हो गई अवनी की, इसी प्रकार मिले चार खिलोने, कितन तो इसके आगे लिख लीजिए खिलोने दोखिलोने अकाश के इसनी प्रकाड दोखिलोने अवने के खिलोने इसे ध्यान से लिखेंगे लिखा हुआ है already महा से देखके आपको अरामसे से लिखना है खिलोने इसी प्रिकार अगला है आठ चौकलेट आठ चौकलेट दी थी तो आठ का आधा कितना हो गया चार और चार चार चौकलेट हो गई अकाश की और चार हो गई अवनी की चार चॉकलेट ठीक है चार चॉकलेट और यहां भी चार चॉकलेट इसी प्रकार अगला है बारा पैंसिलेगे यह मैं अभी आपको पुरा लिखके दिखाँ रहे हैं इसके पाद एक शॉट ट्रिक बताऊंगे यह क्या होती है अभी बारा पैंसिल में से अगर 6 दे दे हम अकाश को और 6 दे दे अवनी को ठीक है तो ये हो गई 12 तो 6 पैंसिल हो गई अकाश की और 6 पैंसिले हो गई अबनी की इसी प्रकार 6 गुबारे हैं तो 6 गुबारों में 3 गुबारे अकाश के और 3 अबनी के 3 और 3 गुबारे तो ये हो गई 3 गुबारे और 3 गुबारे अब शाटकर ट्रिक क्या है देखे दो बूतल अबनी के एक अबनी का एक अकाश का तो 2 का आधा करना है आधा मतलब इसको 2 से डिवाइड कर दो तो 2 वन जा 2 एक इसकी एक इसकी इसी तरीके से 4 खिलोने जब 4 को आप डिवाइड करोगी 2 से तो कितना हैगा तो 2 जा 4 तो 2 जा 4 तो 2 खिलोने इसके 2 अबनी के ऐसे ही 8 चॉकलेट 8 को जब आधा करेंगे इसका तो 2 से डिवाइड 2 फोर जा 8 तो 4 इसकी चॉकलेट 4 इसकी चॉकलेट ऐसे ही 12 पैंसिल 12 का आधा डिवाइड बाई 2 2 6 जा 12 छे पैंसिल इसकी 6 पैंसिल इसकी है ना ऐसे ही 6 गुबारे 6 को 2 से डिवाइड करेंगे 6 को तो 2 3 जा 6 तीन गुबारे इसके तीन इसके अब क्या करना है अभी वावकों के लिए सुझाव है अगर आपने चानल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए अगली वाकशीट आपकी मिस नहीं होनी चाहिए बच्चों को मिल जूल कर रहने और अपनी वस्तुओं को दूसरों के साथ बातने के लिए प्रे रिद करें तो बच्चों दूसरों के साथ मिल जूल कर रहना चाहिए और अगर किसी को किसी चीज क्या शक्ता हो तो जरूर क्योंकि शेरिंग इस केरिंग और कोविट से बचने के लिए मास्क जरूर पहनें। बाई बच्चों